नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आप लोग क्लास से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में, क्योंकि इस वीडियो में नई शिक्षा नीति पे आधारित सारे क्वेश्चन और आंसर होने वाले हैं। और नई शिक्षा नीति पे जो आप लोगों को मालूम है कि जो सेमेस्टर प्रणाली लागू हुई है, सेमेस्टर वाले छात्र जो हैं उनके लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सेमेस्टर वाले क्वेश्चन इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो वीडियो को कुल मिला के शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें अगर आप लोगों को कुछ जानकारी, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो, क्योंकि क्वेश्चन और आंसर मैं दोनों प्रोवाइड करने वाला हूं आप सभी के कमेंट के अकॉर्डिंग। पहले मैं क्वेश्चन ही प्रोवाइड कर देता था, लेकिन आप सभी के क्वेश्चन आए, सर आप लोग आप बोले कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर दोनों बताइए, तो मैंने वो सारे क्वेश्चन और आंसर फिल्टर किए हैं जो कि टॉप लेवल के हैं, मैंने छांटे हैं और सोच समझ के रखे हैं, ताकि आपको कहीं ना कहीं आने वाले एग्जाम में, यानी जब भी आपका एग्जाम हो 2022 में, तो आपको हेल्प मिले। और आप सभी को मालूम है जल्द ही आप सभी की एग्जाम भी होने वाले हैं, तो आप लोग तैयारी में जुटे रहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये वीडियो बीए के हिंदी के सभी छात्रों के इंपॉर्टेंट हैं, वो चाहे फर्स्ट ईयर के हो, चाहे सेकेंड ईयर हो, चाहे थर्ड ईयर के हो, क्योंकि इस बार सेमेस्टर प्रणाली जो लागू हुई इसमें लगभग आप सभी की नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग इस बार फर्स्ट सेकेंड थर्ड तीनों ईयर में जो क्वेश्चन और आंसर आने वाले हैं वो आने वाले हैं सब्जेक्टिव टाइप के, यानी रिटर्न आप लोगों के एग्जाम होने वाला है। लेकिन ये जो सारे क्वेश्चन हैं ये मैंने बीए थर्ड ईयर लेवल के क्वेश्चन है, यानी कि बीए थर्ड ईयर के जो क्वेश्चन बैंक है, या फिर आप कह सकते हैं कि जो क्वेश्चन जो बीए थर्ड ईयर की बुक है उसमें से सारे क्वेश्चन फिल्टर हुए हैं और पिछले कई सालों में जो बीए थर्ड ईयर के क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछले सालों में, ठीक है, वो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूडेड हैं। तो बीए थर्ड ईयर वालों के लिए है, लेकिन क्योंकि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में इस बार आप सभी को मालूम रिटर्न एग्जाम होने वाला, तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर वाले को, लेकिन स्पेशल है थर्ड ईयर वालों के। तो दोनों तीनों ईयर के छात्र जरूर देखें। पहला क्वेश्चन है, ठीक है, कि ग्रियर्सन ने अवधी या पूर्वी हिंदी को किस, ठीक है, अपभ्रंश से उत्पन्न माना है। तो ठीक है, ग्रियर्सन ने अवधी या पूर्वी को हिंदी को किस अपभ्रंश से उत्पन्न माना है, उसका जो आंसर आप लोगों को मिल रहा है, यानी उत्तर लिख रहा है, लिखा है कि सौर, ठीक है, सौर सेनी एवं मगधी के बीच के, ठीक है, अर्धमगधी से, याद रखिएगा, सौर सेनी एवं मगधी के बीच में अर्धमगधी से, याद रखिएगा। ये सारे क्वेश्चन शायद मैंने आप लोगों को कुछ क्वेश्चन इसमें से पिछले क्लासों में आप लोगों को बताया, लेकिन वो भी फर्स्ट ईयर के थे, लेकिन ये थर्ड ईयर का है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि अवधी की उत्पत्ति कब से कब मानी जाती है। तो ये जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ ये फर्स्ट ईयर में आपको भी देखने को मिलेंगे, लगभग सिमिलरिटी थर्ड ईयर में भी देखने को मिलेंगे, तो ध्यान से समझेंगे सभी छात्र, ठीक है। लिखा है कि अवधी की उत्पत्ति एक हज़ार ईस्वी के आसपास हुई है। यद्यपि इस तिथि को लेकर विद्वानों में मतभेद है, कुछ विद्वान इसे नौवीं शताब्दी में तो कुछ ग्यारहवीं शताब्दी में मानते हैं। यानी कि जो अवधी की उत्पत्ति है वो सन एक हज़ार के आसपास मानी जाती है, लेकिन अनेक जो कवि हैं, जो अनेक लेखक हैं, उनके अनेक अलग अलग मतभेद है। कोई किस सदी में मानता है, कोई उन्नीसवीं सदी में, कोई आठवीं सदी में, कोई ग्यारहवीं सदी में, तो सभी के अनेक अनेक मत भेद हैं, लेकिन जो आप लोगों को लिखना है आंसर में वो एक हज़ार के ईस्वी के करीब लिखना है आप लोगों को, ठीक है। और लिख देना है कि ये अब कई विद्वानों के मतभेद के अकॉर्डिंग अलग अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवधि की विकास यात्रा को कितने चरणों में विभाजित किया जा सकता है। इस क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस बार आप सभी को मालूम ही है कि जो एग्जाम पैटर्न होने वाला वो सब्जेक्टिव ही होने वाला। तो सब्जेक्टिव जब आप लोगों का क्वेश्चन पेपर आएगा, सबसे पहले क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन पेपर में आप लोगों को कुछ क्वेश्चन बहुविकल्पीय यानी कि 10-5 क्वेश्चन आप लोगों को बहुविकल्पीय देखने को मिल सकता है। हालांकि कल अलग अलग यूनिवर्सिटियों में हो सकता है बहुविकल्पीय ना आए, कुछ में अति लघुत्तरीय आए, ठीक, कुछ बहुविकल्पीय, कुछ अति लघुत्तरीय, कुछ लघुत्तरीय और कुछ विस्तृत उत्तरीय, ऐसा पैटर्न हो सकता है। और कुछ यूनिवर्सिटी में अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय, ऐसे एग्जाम का जो क्वेश्चन का पैटर्न है वो हो सकता है। तो ये यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, आप अपनी यूनिवर्सिटी से कॉन्टैक्ट करके या कॉलेज से कॉन्टैक्ट करके जानकारी ले लीजिएगा, ठीक है। तो विकास यानी कि अवधि के विकास की यात्रा को कितने चरणों में विभाजित किया गया है, तो यहाँ पर आप लोगों का आंसर लिखना है कि अवधि के विकास की यात्रा को तीन चरणों में विभाजित किया गया है जो निम्नवत है। पहली है आदिकाल, दूसरी है मध्यकाल, तीसरी आधुनिक काल। तो जो आदिकाल है, आदिकाल को जो सत्र यानी कि जो माना जाता है सीमा काल, ठीक है, समय सीमा, वो है एक हज़ार से पंद्रह सौ, ठीक है, एक हज़ार ईस्वी से पंद्रह सौ ईस्वी तक आदिकाल, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मध्यकाल पंद्रह सौ ईस्वी से अट्ठारह सौ पचास ईस्वी तक, और आधुनिक काल अट्ठारह सौ पचास ईस्वी से अब तक माना जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनरली आपको याद होना चाहिए, कहीं ना कहीं आप लोगों के ये क्वेश्चन मिल ही जाएगा देखने को, और इस तरह आंसर आप लोग देख लेंगे तो आप लोगों को अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आदिकालीन अवधि की प्रमुख रचनाओं का नाम उल्लेख कीजिए, यानी कि अवधि काल की, ठीक है, आदिकाल की जो अवधि की जो प्रमुख रचनाएं हैं, आदिकाल में जो अवधि, ठीक है, अवधि की जो प्रमुख रचनाएं हैं उनका नाम लिखना। पहला लिखा है कि आप लोगों का आंसर लिखना, पहली जो कृति है कॉमा करके आप लोग पॉइंट पॉइंट वाइज या नंबरिंग करके भी लिख सकते हैं। लिखा है कि हेम चंद्रकृत, ठीक है, और लिखा है कि देसी नाम माला। नेक्स्ट है, ठीक है, दामोदर पंडित कृत। नेक्स्ट है उक्त व्यक्त प्रकरण। नेक्स्ट है रोडा कवि कृत, और नेक्स्ट है राहुल बेली। नेक्स्ट है विद्यापत कृत, और नेक्स्ट है कीर्तिलता। नेक्स्ट है ज्योति ऋषिवर, ठीक है, और नेक्स्ट है, ठीक है, ज्योति ऋषिवर ठाकुर कृत, और नेक्स्ट है वर्णा वर्णा वह, ठीक है, वर्ण रत्नाकर चंद्रबरदाई कृत। नेक्स्ट है पृथ्वीराज रासो। नेक्स्ट है, ठीक है, मुल्ला दाऊद और मुल्ला दाऊद कृत, और नेक्स्ट है चंदायन। तो ये रही जो प्रमुख कवियाँ जो कि आदिकालीन अवधि की जो प्रमुख रचनाएं आपके सामने मैंने नाम बताया, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग आप कुछ भी कृतियाँ लिख देंगे चार ही पाँच तो आपको कहीं ना कहीं नंबर पूरे मिल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में लिखा है कि अवधि भाषा का स्वर्ण युग किस काल को कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अवधि भाषा का जो स्वर्ण युग है वो किस काल को कहा जाता है, इस काल की प्रमुख रचनाओं का नाम उल्लेख कीजिए। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान से समझेंगे, ये क्वेश्चन याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए, ठीक है।
लिखा कि अवधि भाषा का स्वर्ण युग, याद रखिएगा, अवधि भाषा का स्वर्ण युग मध्यकाल को कहा जाता है। अवधि भाषा का स्वर्ण युग मध्यकाल को कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। मध्यकाल की प्रमुख रचनाएं और उनके रचनाकार निम्नवत है, यानी कि मध्यकाल की जो कुछ रचनाएं हैं और उनके जो रचनाकार हैं वो निम्नवत हैं। तो पहला आप लोग को मिल जाएगा कुतुबुन मृगवती, ठीक है, मृगावती, और नेक्स्ट है मंझन मधुमालती, और नेक्स्ट है जायसी पद्मावत अखरावट आखिरी कलाम, नेक्स्ट है उस्मान चित्रावली, नेक्स्ट है शेख नबी ज्ञानदीप, और नेक्स्ट है कासिम शाह हंस जा, ठीक है, जवाहिर। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। लिखा है कि नूर मोहम्मद अनुराग बास, ठीक है, अनुराग बांसुरी, ठीक है, तुलसीदास रामचरित मानस, तो ये इनकी जो रचना है और इनकी कृतियाँ हैं। लिखा है कि आधुनिक अवधि कविता की शुरुआत कब से मानी जाती है, तो आप लोग को यहाँ पर आंसर भी मिल जाएगा। और ठीक है, और इस काल के प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। तो लिखा है कि आधुनिक, ठीक है, आधुनिक अवधि कविता की शुरुआत 1850 ईस्वी के आसपास मानी जाती है। इस काल के प्रमुख कवि के नाम इस प्रकार हैं, जैसे कि पंडित प्रताप नारायण मिश्र, पंडित सुखदेव मिश्र बल्लभ, ठीक है, बलभद्र प्रसाद दीक्षित पीढ़ीस, ठीक है, वंशीधर शुक्ल, चंद्रभूषण त्रिवेदी, रमई काका, लक्ष्मी मिश्र, ठीक है, लक्ष्मी प्रसाद मिश्र। तो ये कुछ कुल मिला के ये जो कवि हैं ये आधुनिक अवधि कविता के जो कविता की जो शुरुआत हुई, ठीक है, तो इस काल के प्रमुख कवि हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और नेक्स्ट इसी में आप लोग क्वेश्चन मिल जाएगा, लिखा कि डॉक्टर बाबू राम सक्सेना ने अवधि को कितने क्षेत्रीय के रूप में विभाजित किया है। तो डॉक्टर बाबू राम सक्सेना ने अवधि को जो कितने क्षेत्रीय रूपों में विभाजित किया वो निम्नवत है। लिखा है कि सक्सेना ने अवधि को तीन क्षेत्रीय रूपों में विभाजित किया है। नंबर एक है पश्चिमी अवधि, दूसरी है केंद्रीय अवधि, तीसरी है पूर्वी अवधि। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है कि अवधि का क्षेत्र विस्तार उत्तर प्रदेश के किन जिलों में है। तो आंसर आप लोगों को देना कि अवधि का क्षेत्र विस्तार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में है: लखीमपुर खीरी, सीतापुर, लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, रायबरेली, फतेहपुर, कानपुर के पूर्वी किनारों की पतली पट्टी, इलाहाबाद, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, फैजाबाद, अम्बेडकर नगर की अकबरपुर तहसील, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, मिर्जापुर इत्यादि में, ठीक है, अवधि क्षेत्र विस्तृत है, ठीक है, विस्तार है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि उत्तर प्रदेश के बाहर किन प्रदेशों में अवधि आंशिक रूप से बोली जाती है। तो ये है बिहार के मुजफ्फर जिले के मुसलमानों तथा बंगाल और असम के कुछ मजदूर वर्गों में अवधि प्रयुक्त होती है। तो ये जो भाषा है ये इन क्षेत्रों में प्रयुक्त होती है या फिर बोली जाती है। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है लिखा कि अवधि में संज्ञा के कितने रूप प्रचलित हैं। नंबर एक है अवधि के, ठीक है, आसपास उत्तर मिल जाएगा कि अवधि में अधिकांश संज्ञाओं के प्रायः दो ही रूप प्रयुक्त होते हैं, किंतु विशेष परिस्थिति में इसका तीसरा रूप भी प्रयोग में लाया जाता है। इस प्रकार इसमें संज्ञा के तीन है, ठीक है, ह्रस्व, दीर्घ और दीर्घातर रूप प्रचलित हैं। उदाहरण के लिए घोड़ों के तीनों संज्ञा रूप इस प्रकार है। नंबर एक घोड़ा, ठीक है, घोड़वा, घोड़ौना, ठीक है, तो ये इनके जो तीनों संज्ञा के रूप हैं घोड़ा के, तो याद रखिएगा, ठीक है। यहीं पर लिखा गया शेख निसार का जन्म कब और कहाँ हुआ था, तो आप लोगों को आंसर मिल जाएगा। फिलहाल ये मैं पूरी का पूरी पीडीएफ Telegram चैनल पर डालने का प्रयास करूंगा, तो आप लोग क्वेश्चन आंसर बाद में भी आसानी से पढ़ा करेंगे, जिससे आपको आप लोगों को दोबारा आप लोग रिपीट करते रहेंगे, क्वेश्चन आंसर पढ़ते रहेंगे तो आपको काफ़ी याद भी रहेगा और एग्जाम में मदद भी मिलेगी। तो इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर पढ़ लीजिएगा। शेख निसार का जन्म तिथि का उल्लेख कहीं भी, ठीक है, कहीं भी नहीं किया गया है, लेकिन उनके ग्रंथ यूसुफ जुलेखा में इस बात का उल्लेख है कि सत्तावन वर्ष की अवस्था में संवत अठारह सौ सैंतालीस की पौष पूर्णिमा को उनकी अपनी उक्त, ठीक है, उक्त ग्रंथ की रचना की थी, जिसमें कुल सात दिन लगे थे। और ठीक है, उक्त तथ्य से स्पष्ट है कि उनका जन्म सन उन सॉरी उनका जन्म सन सत्रह सौ तैंतीस ईस्वी में हुआ था। अपने जन्म के विषय में इन्होंने लिखा है, इन्होंने लिखा है कि क्या लिखा पढ़ते हैं, लिखा है कि शेख शेखपुर उत गांव सुहावा, शेख निसार जन्मत हपावा। तो ये इनका जो है सेंटेंस या फिर आप कह सकते हैं इनके जो पंक्ति लिखी है। और लिखा है कि यह स्पष्ट है कि उनका जन्म फरीदाबाद जिले के शेखपुर गांव में हुआ था। शेख और नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में आपको मिल जाएगा, शेख निसार का वास्तविक नाम क्या था, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। शेख निसार का वास्तविक नाम गुलाम अशरफ है। निसार, ठीक है, निसार उनका उपनाम था। शेख शेखपुर गांव में जन्म होने के कारण इन्होंने अपने उपनाम निसार के साथ शेख शब्द जोड़ लिया। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मुझे कुछ ध्यान आ रहा है कि ये जो सारे क्वेश्चन मैंने शायद आज के एक हफ्ता पहले, करीब करीब एक, एक, एक हफ्ता पहले सारे क्वेश्चन के बारे में मैंने कुछ क्वेश्चन इस वीडियो के जो हैं वो मैंने, मुझे लग रहा है कि मैंने आप लोगों को क्वेश्चन और आंसर दोनों बताया, मुझे अब ध्यान आ रहा है। तो फिलहाल दोबारा से वीडियो बनने की कोई दिक्कत नहीं, अगर आप दोबारा से पढ़ लेंगे तो आपको आने वाले एग्जाम में काफ़ी और भी आपको दोबारा से रिपीट हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन आंसर दोबारा से रिपीट हो जाएंगे तो आपको और भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। जैसे मुझे समझ अभी तक मुझे ध्यान नहीं था कि ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको बताया, मुझे लग रहा है कि सारे क्वेश्चन मैं आपको एक बार बता चुका हूँ। तो दोबारा से वीडियो अगर आप लोग देख रहे हैं तो अच्छी बात है, आपको दोबारा से रिपीट हो जाएगा, दिमाग में सेट हो जाएगा, तो आप लोग आसानी से एक बार और देख लेंगे वीडियो बाद में, या फिर Telegram चैनल पर मैं पीडीएफ डाल दूंगा, पढ़ लेंगे तो आपको सारे क्वेश्चन रिपीट हो जाएंगे जो इस वीडियो के हैं, ठीक है। इसी तरह और भी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। अंतःश्रेयों के आधार पर शेख निसार की वंश परंपरा पर प्रकाश डालिए, ये क्वेश्चन मिल जाएगा। इसका भी आप लोग, इसका मैं पूरा का पूरा लोग आप लोग वीडियो देखेंगे, उसके बाद आप लोग को सुबह तक इस Telegram चैनल पे आप लोगों को पूरा आ, ये मैं पीडीएफ डाल दूंगा पक्का हंड्रेड परसेंट। और तो नहीं डाल पाता हूँ लेकिन ये पक्का डाल दूंगा मैं, ठीक है। और शेख निसार, ठीक है, इसके बारे में आप लोग लिखना है, शेख निसार कौन थे स्पष्ट कीजिए, ठीक है। और शेख निसार की रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए, इनके साहित्यिक वैशिष्ट्य बताइए, तो इसका भी आप लोगों को आंसर वहीं पे पढ़ लेना है। और नेक्स्ट है कि शेख निसार कृत यूसुफ जुलेखा की पर किन किन ग्रंथों का प्रभाव परिलक्षित है, तो यहाँ पर मैं आपको पढ़ लेता हूँ। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखा है कि शेख निसार कृत यूसुफ जुलेखा का वर्ण, ठीक है, वर्ण्य विषय यूसुफ और जुलेखा की प्रेम कहानी है। याद रखिएगा, शेख निसार कृत यूसुफ जुलेखा का वर्ण्य विषय यूसुफ और जुलेखा की प्रेम कहानी कहानी है। यह कुरान की एक कथा पर आधारित है, ठीक है, ये एक कुरान की कथा पर आधारित रचना है। इसके अलावा इस पर सूफी साधक मौलाना जामी की रचना यूसुफ जुलेखा का प्रभाव परिलक्षित है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनके ग्रंथों पर, ठीक है, ग्रंथों का प्रभाव परिलक्षित है।
तो आप लोग ने इसका आंसर भी देख लिया है, ये आंसर याद कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर भी मैंने आपको बताया है। तो ये सारे क्वेश्चन और आंसर जो मैं आपको बताया हूँ आपको I hope समझ में आ गए होंगे। जो छोटे छोटे थे एक दो मैं उसका आंसर आप लोगों को नहीं बताया हूँ, तो आप लोग Telegram पर और आसानी से पढ़ लीजिएगा बाद में, ठीक है। तो आपको पूरी मदद मिल जाएगी, ठीक है। तो कुल मिला के आज की इस वीडियो में मैंने इतने क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकते हैं अगर आप लोग अच्छे से पढ़ जाएंगे। और मैं आपको बता दूं, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर लीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इसी वीडियो इसी चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट और डे बाय डे आपको क्लासेस प्रोवाइड की जाती है जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होती हैं, हो भी सकती हैं और होती भी हैं। मैं पिछले कई सालों से ये सारे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड ही कर रहा हूँ। काफ़ी छात्र इस चैनल से जुड़े भी हैं। टेल और लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram पर, उससे ज्वाइन हो जाइए। कौन सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए कमेंट में ज़रूर बताएं। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।